Hey guys, good morning और welcome back in our YouTube channel 4apki Success। आज है 30 अगस्त, तो हम लोग Daily Current Affairs series में 30 अगस्त के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एनसीसी प्रशिक्षण के लिए निम्न में से किस ऐप को जारी किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए डीजी एनसीसी एप्लीकेशन। तो इसके बारे में आपको बता दें कि अभी जो है वर्तम-, वर्तमान में हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, इन्होंने ये डीजी एनसीसी नामक मोबाइल ऐप को जारी किया है और इसका मुख्य उद्देश्य है एनसीसी कैडेट्स को पाठ्यक्रम, प्रशिक्षण, वीडियो और अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न सहित सभी प्रशिक्षण सामग्री इन्हें प्रदान करना। और यह ऐप जो है ये एनसीसी कैडेटों के देशव्यापी ऑनलाइन प्रशिक्षण आयोजित करने में भी यह सहायता करेगा। ओके, तो आपको याद रखना है कि ये जो एनसीसी प्रशिक्षण के लिए, अ, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जो एप्लीकेशन जारी किया है उसका नाम है DG NCC application. Clear? Next आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 है, टिकटॉक कंपनी के किस सीईओ ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी केविन मेयर। आपको पता होगा कि जो टिकटॉक कंपनी है, चाइनीज कंपनी है या, तो अभी भारत में इसे पूर्णतः बैन कर दिया गया है। इसके बाद इसे अमेरिका में भी बैन कर दिया गया। तो कहीं ना कहीं जो टिकटॉक कंपनी है इसके सीईओ पे और इसके जो ऑनर हैं उन पे बहुत बड़ा प्रेशर पड़ रहा है। तो इसी की वजह से ये जो सीईओ हैं केविन मेयर, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। क्लियर? नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 है, केंद्र सरकार तीनों सेनाओं को मजबूती प्रदान करने के लिए किस जगह पर एयर डिफेंस कमांड की स्थापना कर सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी प्रयागराज, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो देखिए अभी जो है, अ, एल, एल सी और एल ओ सी यानी कि, अ, लाइन ऑफ कंट्रोल पर जारी तनाव के बीच सरकार जो है ये तीनों सेनाओं को लगातार मजबूती प्रदान करने में लगी हुई है। ओके, और इस एयर डिफेंस कमांड का गठन भारतीय वायुसेना की मध्य कमान मुख्यालय के साथ किया जाना प्रस्तावित है और इसके तहत आगरा, ग्वालियर और बरेली एयरबेस आते हैं। और इस कमांड का मुख्य उद्देश्य है तीन सेवाओं के स-, अ, संसाधनों को एक कमांड के तहत संयोजित करना और इसे सक्रिय कर देश की वायु क्षेत्र को सुरक्षित करना है। क्लियर? तो आपको याद रखना है कि जो है हमारा केंद्र सरकार इसने तीनों सेनाओं को मजबूती प्रदान करने के लिए प्रयागराज पे, अ, प्रयागराज में ये एयर डिफेंस कमांड की स्थापना कर सकता है। ओके, नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 4 है, हाल ही में जापान के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया, तो इनका नाम क्या है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए शिंजो आबे। आपको पता होगा कि जो जापान के प्रधानमंत्री हैं इनका नाम है शिंजो आबे और इनकी जो है तबीयत अभी अच्छी नहीं चल रही है, तबीयत खराब चल रही है इनकी, तो इसकी वजह से इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। बाकी बात करें जापान की, तो इसकी कैपिटल है टोक्यो और यहाँ करेंसी चलती है येन और यहाँ की जो संसद उसे कहते हैं डायट। ओके, अच्छा अभी हाल ही में हिरोशिमा डे मनाया गया है। कब मनाया गया था? तो 6 अगस्त को। और आपको पता होगा कि 6 अगस्त को ही अमेरिका ने हिरोशिमा पे लिटिल बॉय नामक एक परमाणु बम गिराया था और इसके जस्ट तीन दिन के बाद यानी कि 9 अगस्त को नागासाकी डे मनाते हैं। क्यों? क्योंकि 9 अगस्त को अमेरिका ने नागासाकी पे ये फैट मैन नामक एटम बॉम्ब गिराया था। तो आपको ये भी याद रखना है। ओके, इसके साथ ही आपको बता दें कि अभी हाल ही में जापान जो है इसने स्पेस ऑपरेशन स्क्वाड्रन को इसने लॉन्च किया था और इसके साथ ही भारत जो है, भारत और जापान तट रक्षकों के बीच एक अभ्यास होती है जिसका नाम है सहयोग काजिन, जो कि आयोजित की गई थी चेन्नई के अंदर। ओके, और एक और पॉइंट आपको बता दें कि अभी जो है हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था जिसमें कि टॉप पे रहा था जापान। ओके, और इसमें इंडिया की जो रैंकिंग है वो रही थी एटी फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में प्रतीक्षा नामक एम्बुलेंस किस राज्य में लॉन्च की गई है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी केरल। तो अभी हाल ही में केरल की जो गवर्नमेंट है इन्होंने अपने राज्य के अंदर ये प्रतीक्षा नामक एम्बुलेंस को लॉन्च किया है और ये एम्बुलेंस उन लोगों के लिए, उन मछुआरों के लिए है जो समुद्र तट में मछली पकड़ने जाते हैं। ठीक है, तो एक डेटा के अनुसार अभी पता चला है कि वैसे मछुआरे जो मछली पकड़ने के उद्देश्य से समुद्र के गहराई तक जाते हैं तो एटलीस्ट हर साल इसमें तीस मछुआरों की जान जाती है। तो इन्हीं की सुरक्षा को देखते हुए जो केरल की गवर्नमेंट है इन्होंने अभी एक प्रतीक्षा नामक एम्बुलेंस को लॉन्च किया है। अच्छा, इसके पहले जो है कुछ और एम्बुलेंस लॉन्च किए जा चुके हैं केरल के अंदर, जैसे कि एक का नाम था प्रत्यूषा। तो ये जो प्रत्यूषा एम्बुलेंस है इसे लॉन्च किया गया था केरल के एर्नाकुलम में। ओके, साथ ही एक है करुणा एम्बुलेंस जिसे कि लॉन्च किया गया था कोझिकोड के अंदर। ओके, और इसके साथ ही एक है प्रतिछाया एम्बुलेंस जिसे कि लॉन्च किया गया था तिरुवनंतपुरम के अंदर। ठीक है, तो और अभी हाल ही में केरल ने फिर से एक प्रतीक्षा नामक एम्बुलेंस को अपने राज्य में इसे लॉन्च किया है। ओके, अब बात है यहाँ पे केरल की, तो केरल के जो सीएम है उनका नाम है पिनराई विजयन। यहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम है आरिफ मोहम्मद खान और यहाँ के जो अभी हाल ही में चीफ जस्टिस बने हैं हाईकोर्ट के उनका नाम है S Mani Kumar. Okay, question number six है, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी केरल। ओके, तो केरल राज्य के ही अंदर ये अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित किया जा रहा है और इसका मुख्य उद्देश्य है आ, महिलाओं की उद्यमशीलता में तेजी लाना, लिंग समानताओं को सुरक्षित करना और महिलाओं को घर से दूर एक सुरक्षित स्थान प्रदान करना ताकि वे नए व्यवसाय शुरू कर सकें। ओके, और यहाँ पे बात की गई केरल की, तो इसे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। देखिए अभी जो है हाल ही में हमने पढ़ा था कि केरल की जो है पहली महिला डीजीपी बनी है, उनका नाम है आर श्रीलेखा। ओके, और प्लाज्मा थेरेपी को यूज़ करने वाला पहला राज्य बना था केरल, ठीक है। और यहाँ पे केरल के जो है गवर्नमेंट, इन्होंने ब्रेक द चेन कार्टून अभियान की शुरुआत की थी। ओके, और गरीबों को फ्री में इंटरनेट देने की सुविधा जिसका नाम है के फोन, इस प्रोजेक्ट को शुरू किया था केरल की गवर्नमेंट ने। और यहाँ पे एक साक्षरता अभियान जिसका नाम है मैं भी डिजिटल हूँ, इसे स्टार्ट किया था केरल की गवर्नमेंट ने। क्लियर। इसके साथ ही भारत की पहली सौर संचालित नौका जिसका नाम है आदित्य, ये अभी न्यूज़ में था। क्यों? तो इसे गुस्ताट्रवे अवार्ड में ये शॉर्टलिस्ट होने वाला पूरे एशिया का एकमात्र नौका है। क्या नाम था इसका? आदित्य। तो आपको इसका नाम याद रखना है। ओके, और केरल की गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में आदिवासी बच्चों को उनकी मातृभाषा में पढ़ाने के लिए एक नमत बसाई अभियान की शुरुआत की थी। तो ये सारे पॉइंट्स आप केरल से याद रख सकते हैं, सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में National Council for Promotion of Urdu Language द्वारा किस शहर में विश्व उर्दू सम्मेलन का आयोजन किया गया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए, नई दिल्ली। तो देखिए अभी हाल ही में विश्व उर्दू सम्मेलन का जो आयोजन है ये नई दिल्ली में किया गया और यह राष्ट्रीय उर्दू भाषा विकास परिषद के द्वारा इसे आयोजित किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में सीपीएल यानी कि कैरेबियन प्रीमियर लीग में खेलने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो इनका नाम है प्रवीण तांबे। ओके, तो आपको बता दें कि जो प्रवीण तांबे हैं ये भारतीय लेग स्पिनर हैं और ये कैरेबियन प्रीमियर लीग में खेलने वाले भारतीय बनके इन्होंने एक इतिहास बना दिया। तो आपको इनका नाम याद रखना है, क्या नाम है इनका? प्रवीण तांबे। ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, टी ट्वेंटी टूर्नामेंट में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने हैं? तो इनका नाम है ड्वेन ब्रावो। और जो ड्वेन ब्रावो है ये वेस्ट इंडीज़ के ऑलराउंडर हैं और ये जो है अभी हाल ही में टी ट्वेंटी टूर्नामेंट में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं। ओके, बाकी ऑप्शंस को चेक करते हैं। ये जो जेम्स एंडरसन है ये भी न्यूज़ में थे, ये 600 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बने हैं। ठीक है, और Rohit Sharma very very important, अभी हाल ही में क्रिकेट के अंदर इन्हें 2020 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। ओके, और कैमरन व्हाइट जो है ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान हैं और इन्होंने अभी हाल ही में अपने इस्तीफे की घोषणा की थी। क्लियर, नेक्स्ट बढ़ते हैं।
हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने स्मारकों के प्रबंधन में सुधार हेतु भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के कितने नए प्रशासनिक सर्कल की स्थापना करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सात। तो अभी जो है हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने ये नए प्रशासनिक सर्कल की जो स्थापना करने की घोषणा की है, ये टोटल कितने हैं? तो ये सात हैं। ओके, इसके बारे में आपको बता दें कि इनका जो है इस इनके निर्माण का जो मुख्य उद्देश्य है वो है पुरातत्विक स्मारकों के संरक्षण एवं पंजीकरण की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाना। और ये कहाँ पे बनाए जा रहे हैं? तो ये सर्कल जबलपुर, त्रिची, झांसी एवं मेरठ, हम्पी, रायगंज और राजकोट में बनाए जा रहे हैं। ठीक है, अच्छा यहाँ पे बात की गई है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की, तो अभी हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की जो डायरेक्टर जनरल बनी है उनका क्या नाम है? उनका नाम है वी विद्यावती। आपको इनका नाम याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, आई होप आपको क्लियर होगा। तो गाइस ये था हमारा आज का important current affairs. I hope आप सबको पसंद आया होगा। अब बढ़ते हैं क्विज पे। तो कल हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि हाल ही में किस देश ने army 2020 international military and technical forum में इंडिया पवेलियन का उद्घाटन किया है? तो इसका राइट आंसर था रसिया। आप सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया था। आज के लिए आपका प्रश्न रहेगा, आपको बताना है कि हाल ही में किस बैंक ने किसानों की साख का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने का फैसला लिया है। आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो गाइस आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching.